Front wheel greasing, brake shoe change करना या ब्रेक से रिलेटेड कोई भी इशू सारे इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। फ्रंट व्हील खोलने के लिए हमें एक 19 नंबर और एक 14 नंबर का पाना चाहिए। 19 नंबर के पाने से बोल्ट को खोलेंगे और 14 नंबर के पाने से जो एक्सल है उसे पकड़ के रखेंगे। बोल्ट खोलने के बाद एक्सल को बाहर खींच लेना है। पूरा एक्सल बाहर निकलने के बाद स्कूटी को थोड़ा सा ऊपर उठाने पर व्हील आगे खिंचा चला आएगा। व्हील आगे को खींचने के बाद बैक प्लेट को हटाकर व्हील पूरी तरह से अलग हो जाएगा। ये व्हील के ड्रम में थोड़ी सी रस्टिंग और पार्टिकल्स हैं इसमें भरे हुए। बैक प्लेट और break shoe में भी यहाँ पर पार्टिकल्स हैं। कुछ पार्टिकल्स यहाँ ग्रीस में भी चिपक गए हैं, तो इन सबको साफ़ कर लेना है। break shoe मैंने हटा के अलग कर दिए हैं और इस पूरी बैक प्लेट अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। जो भी पार्टिकल्स या फिर डस्ट है इसमें उसे झाड़ लेते हैं। ये काम हर 5000 किलोमीटर पे होना चाहिए, लेकिन ओला में कोई भी सर्विस का प्रावधान नहीं है, इसीलिए हमें ये खुद करना पड़ रहा है। और ना करें तो इसकी वजह से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। ओला में I am x के break pad इसमें पड़े हुए हैं, तो ओला के जेन्युइन पार्ट लेने का कोई वो वो नहीं है कि हम सर्विस सेंटर पे जाके जेन्युइन पार्ट डलवाएंगे। ओला भी थर्ड पार्टी जो पार्ट्स हैं वो सोर्स करता है। इसके बाद जो ये ड्रम है वो भी मैं साफ़ कर लेता हूँ, जो भी इसमें पार्टिकल्स हैं सब झाड़ लेता हूँ। उसके बाद जो break pad है उन पे थोड़ा सा सैंड पेपर मार देता हूँ, जिससे इसका सरफेस थोड़ा रफ़ हो जाए। इसके बाद जो ड्रम है उसके भी चारों तरफ के सरफेस पे एक सैंड पेपर मार देता हूँ, जिससे इसका सरफेस थोड़ा रफ़ हो जाएगा। बैक प्लेट में जो एंकर पिन है और केम शाफ्ट है उन दोनों में अच्छे से ग्रीस लगा देते हैं, क्योंकि यहीं से जो break shoe हैं वो ऑपरेट होते हैं, इन्हीं पर break shoe टच होते हैं, यहीं से इनका घिसाव बढ़ता है। उसके साथ साथ जो break shoe इस पे लगेंगे उन पे भी अच्छे से ग्रीस लगा देते हैं। फिर दोनों break shoe में जो होल हैं उनमें इनके स्प्रिंग डाल के सेट कर लेते हैं और स्प्रिंग डालने के बाद बैक प्लेट पे बिठा के इसे सीधा कर देते हैं। ये बहुत आसान तरीका है break shoe डालने और निकालने का। अगर स्प्रिंग को खींच कर डालें या निकालें तो ये बहुत मुश्किल होगा और मेहनत भी ज़्यादा लगेगी। तो इस तरह से एक break shoe को सीधा सेट करके और दूसरे को खड़ा करके फिर घुमा देने से आराम से break shoe अपनी पोजीशन पर पहुंच जाएंगे। अब इसके बाद चेक कर लेना है break shoe एंकर पिन और केम शाफ्ट पे ठीक से बैठ गया है या नहीं। उसके बाद पेचकस से सेट कर लेना है अगर थोड़ी बहुत ऊपर नीचे करने की गुंजाइश है। मुझे तो जर्गी ब्रेक और कट कट की आवाज़ आ रही थी ब्रेक लगाने पे, इस वजह से मैंने ये व्हील खोला था। अब ग्रीसिंग कर लेते हैं बैरिंग की। तो बैरिंग के ऊपर जो सील लगी होती है उसे खोलने के बाद इसे मैंने चेक किया तो बैरिंग में कोई प्ले नहीं थी और ग्रीस भी इसमें बराबर भरा हुआ था। मेरे पास ए पी थ्री ग्रीस था, इस टाइप का ग्रीस नहीं था जो इसमें बैरिंग में लगा था, इसलिए मैंने ग्रीस इसमें दूसरे टाइप का नहीं डाला। अब मैं ये एक्सल को डाल के इन्हें घुमा के देख लेता हूँ। जो ग्रीस ऊपर को आ गया था उसी को ही मैंने अंदर डाला था और एक्सल डाल के इन बैरिंग को थोड़ा सा चला दिया था। उसके बाद मैं फिर से ये सील को लगा देता हूँ और ऊपर से जो ये ये रबड़ की डस्ट कैप थी, इसे भी इस पर लगा देता हूँ। अब दूसरे साइड के बैरिंग को भी मैं इसी तरह से खोल कर चेक कर लूँगा। ग्रीस मुझे लगाने की ज़रूरत दूसरी साइड भी नहीं पड़ी। एक व्हील में दो बैरिंग होते हैं, दोनों बैरिंग का अच्छे से काम करना ज़रूरी है, नहीं तो व्हील से आवाज़ कट कट की आवाज़ या फिर प्ले आ जाती है और ब्रेकिंग पर भी इसके थोड़ा बहुत असर पड़ सकता है। यहाँ पर अभी कोई भी मुझे बैरिंग में इशू देखने को नहीं मिला, बैरिंग परफेक्टली वर्क कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ का भी मैं सील लगा के बैरिंग को पैक कर देता हूँ। उसके बाद हम व्हील को फिट करने की तैयारी करते हैं। यहाँ पर जो टेंशनर है उसे लगा दिया है और एक्सल को जो शॉकर है उसमें डाल दिया है और एक्सल को मैं पहले साफ़ कर लेता हूँ, उसके बाद है शॉकर में डालूँगा। और अब मैं थोड़ा सा व्हील ऊपर को उठा करके एक्सल को अंदर धकाऊँगा तो एक्सल पूरा आर पार चला जाएगा। यहाँ पे मुझे थोड़ी सी स्ट्रगल करना पड़ी एक्सल को अंदर डालने में, क्योंकि ये अलाइन नहीं हो पाया था एक लाइन में, तो मुझे थोड़ा सा स्ट्रगल करने के बाद फिर जब अलाइन हो गया तो एक्सल आर पार चला गया। तो एक्सल पूरा जाने के बाद अब दूसरी तरफ मैं हल्का सा बोल्ट लगा देता हूँ और उसके बाद जो ब्रेक वायर हैं उनको डाल लेता हूँ। तो ब्रेक में दो वायर ही यहाँ पर पड़ी हुई हैं, एक फ्रंट की और एक जो कॉम्बी ब्रेक है उसके लिए। इन दोनों वायर में एक एक स्प्रिंग पड़ता है। जो हार्ड वाला स्प्रिंग है वो ऊपर यानी कि फ्रंट वाले ब्रेक में लगता है और जो सॉफ्ट वाला स्प्रिंग है वो नीचे वाले यानी कि जो कॉम्बी ब्रेक है उसमें लगता है। इसे स्प्रिंग को लगाने के बाद जो इसमें पिन होती है वो एक्चुइंग लेवर में डाली जाती है। एक्चुइंग लेवर में पिन डालने के बाद ये वायर उसके अंदर से निकल जाती है और ऊपर जो टेंशनर होता है आगे उस टेंशनर को कर दिया जाता है। ये एडजस्टेबल होता है, यहाँ से जो ब्रेक की टेंशन है उसे कम या ज़्यादा किया जा सकता है। जैसे कि कुछ समय के बाद हमारे जो ब्रेक हैं वो काफ़ी पीछे को आके लगना शुरू हो जाते हैं, तो इन टेंशनर से थोड़ी सी टेंशन बढ़ा देने से वो ब्रेक फिर से पीछे को चले जाएंगे और थोड़ा सा ब्रेक लगाने पर ही भी अच्छे से ब्रेक अप्लाई होने लग जाएंगे। अब यहाँ पर मैंने बोल्ट भी लगा दिया है और एक बार मैं व्हील को रोटेट करके थोड़ा सा देख लेता हूँ। जो मेरी दूसरी प्रॉब्लम थी वो व्हील को जब मैंने रोटेट किया और उसके बाद ब्रेक लगाए तो मुझे आसानी से डायग्नोस हो गई कि वो इशू कहाँ से है। अभी मैं इस व्हील को घुमाता हूँ और फिर जैसे ही ब्रेक लगाता हूँ तो ये यहाँ पर प्ले बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से ये मेरा पूरा व्हील और जो इसकी बैक प्लेट है प्ले होने की वजह से कट कट की आवाज़ आती है। जैसे ही सडन ब्रेकिंग करेंगे कड़ाक की आवाज़ आती है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा सैंड पेपर का टुकड़ा काट के और डाल देता हूँ अंदर, जिससे कि प्ले कम हो जाए। और इसके बाद इस तरह से व्हील को घुमाना बहुत ज़रूरी है। दो तीन बार व्हील को घुमा के और ब्रेक को लगाना होता है, जिससे कि जो break pad है वो ठीक से सेट हो जाए। और लास्ट टाइम जब व्हील को घुमा कर ब्रेक लगाया जाता है तो ब्रेक को लगे ही रहने देना है, उसके बाद इस बोल्ट को जाके टाइट करना है। ये मैं बोल्ट को टाइट कर रहा था, एक्सल की साइड में चौदह नंबर का पाना लगाना भूल गया था, जिससे एक्सल रोटेट होने लगा। फिर मैंने रोक के दोबारा से एक्सल में पाना लगाया, लेकिन एक हाथ से मैं फिर भी ब्रेक को होल्ड करे रहा और इस 19 नंबर के बोल्ट को मैंने अच्छा खासा टाइट कर दिया। इसे बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है, लेकिन इसे लूज़ भी नहीं रखना है, अच्छा अच्छे से इसे टाइट कर देना। अब ये व्हील मैंने चेक कर लिया, घुमाया और फिर से ब्रेक लगा लिया। ब्रेक परफेक्टली काम कर रहे हैं। अब इन टेंशनर को मैं अपने अकॉर्डिंग टाइट कर देता हूँ, जिससे मुझे ब्रेक अच्छे से मिले और मुझे कुछ ज़्यादा ही लंबा जो रन है ब्रेक के लीवर का वो ना रखना पड़े। अब आ जाती है एंड में टेस्टिंग की बारी। तो ये मैंने टेस्ट किया, यहाँ पर एकदम परफेक्टली ब्रेक काम कर रहे थे, जर्क भी 90 परसेंट कम हो गए थे और जो कटकट वाली समस्या थी वो भी पूरी तरह से हल हो गई थी।